भारत और श्रीलंका के बीच खेली जा रही तीन मैचों की टेस्ट सीरीज के पहले मैच के चौथे दिन अल राउंडर रवींद्र जडेजा ने बेहद ही शांदार फील्डिंग का प्रदर्शन किया श्रीलंकाई बल्लेबाज की चौखा जाती हुई गेंद को रवींद्र जडेजा ने बहुत ही उम्दा तरीके से रोका और थ्रो किया हालांकि उनका थ्रो स्टम पर नहीं लगा लेकिन उन्होंने बहुत ही शांदार प्रदर्शन किया जडेजा का थ्रो ऐसा था जिसे देखकर कप्तान विराट कोहली भी हैरान रह गए कोहली के मुह से उस वक्त है निकला क्यूंकि गेंद्स टम पर लगते लगते रहे गई अगर उस वक्त गेंद्स टम पर लग जाती तो क्रीज पर मौझूद बल्लेबाज रन आउट होता लेकिन फिर भी जडेजा ने चोका लगने से रोक लिया जिस वक्त श्रीलंका आई बल्लेबाज ने ये शोट मारा था उस वक्त श्रीलंका की टीम ने 79 रोवर्स पर 8 विकेट के नुकसान पर 246 रन बना लिये थे उस वक्त क्रीज पर सुरंगान लकमल और रंगना है रात थे बतादें कि श्रीलंका के खेलाफ खेले जा रहे पहले टेस्ट मैच के चाओ थे दिन रविवार का अंत भारत ने दूसरी पारी में एक विकेट के नुकसान पर 171 रनों के साथ किया